हलो दोस्तों आप सभी का और फिर से स्वागत से तो आद दोस्तों में ये रबर्क प्लांट है जो ये काफी दिन से मेरा कुछ खराब सा हो गया है देखें इसमें पत्ते कितने चोटे-चोटे से हैं और ये बिल्कुल इस तरह के गमले में लगा है लेकिन इसमें शायद कोई कमी या परेशानी है तो ये ना तो बढ़ रहा है और ना ही इसकी पत्तिया देखें कितनी चोटे-चोटे से निकल के आ रही है और पहले आप मेरा वीडियो देखेंगे शौट में तो उसमें काफी ज़्यादा पड़े-बड़े पत्ते भी हैं और जो ये उपर से कट आप देखें यहाँ पर मैंने कटिंग भी लगाई हूँ तो और आज मैं इसे दोस्तो करूंगी रिपोर्ट क्या परेशानी है इसमें कुछ समझ नहीं आ रहा है तो ये लगभग मेरा दो साल का पौधा है और दो साल के बाद ये पहली बार इसे रिपोर्ट करने जा रही हूँ पहले तो इसे मैंने जब नर्सरी से ली थी तो मैं इसी तरह से लगा दी थी इसकी कोई भी मिटी नहीं हटाई थी तो देखते हैं क्या प्राब्लम है इसमें क्यों नहीं ये पौधा बढ़ रहा है और इस तरह से तो पत्या नहीं होनी चाहिए और देख सकते गमला तो इसमें से निकाल दूंगी हो सकता है अच्छे से कुछ इसका मिट्टी नहीं है या खाद इसमें कमी है इसी वज़े से ये बहुत अच्छी से ग्रोथ नहीं दे रहा है तो देखते हैं क्या इसमें प्राब्लम है तो अब मैं इसे कर देती हूं रिपोर्ट और इसे निकाल के पता चलदाएगा कि क्या पर एसे देखें मिट्टी गिली है और उपर लग रही थी सूखी और इसमें भी देखें जो मैं काफी मुझे डर लगता है कि किसी नए पौदे को लगाने से और चिकनी मिट्टी इस तरह से देखें इसमें लगी रहती है तो जब मैं कोई भी पूरी तरह से देखें सड़ भी गई है शायद यह चिकनी मिट्टी के वज़े से बिलकुल यह देखें रूट्स इसकी ठराब भी हो गई है तो पूरी सड़ भी गई है कई जगहां से और इसी वज़े से लगए यह बढ़ नहीं पाया प्लकुल पहले मैं जितनी भी लेती अब तो सारी जितनी भी चिकनी मिट्टी होती है कोई भी महीना कोई भी मौसम होता है मैं निकाल देती हूं और इसकी यह मिट्टी हटा देती है और यहां पर दूसरी मिट्टी रखोंगे इसे बिलकुल हटा देती है यह जो मिट्टी ही इसमें धूप लगी हुई है बारि कि अब मैं इसमें खाब दे देती हूं तो लगवग मिट्टी जितना है इतना ही मैं इसमें खाब दे रहे हूं और दो मुठी के लगवग में ये नीमखली पाउडर दे रहे हूं नीमखली पाउडर ज़रूरी है इसमें थोड़ा समय इसमें एपसम सॉल्ट भी दे रहे हूं ताकि पत्तिया जो है इसकी ग्रोथ हो वह अच्छे से निकल के आए कि अभी पत्ती इसमें दोस्तों नहीं है तो पत्ती के लिए तो एपसम सॉल्ट बहुत ज़रूरी है जिससे अच्छी चमकदार पत्ती निकालने की हेल्प करेगा मदद करेगा और थोड़े से में इसमें डाली हूं कोकोपीड भी यह इतना में कोकोपीड भी मिक्स कर देती हूं ताकि मिक्टी बिल्कुल यह सॉफ्ट बनी रहेगी और इसे मिक्स कर देती है देखें दोस्तों यह मिक्स कर ली ओर वैसे तो यह पुरानी मि neurotी है और यह थी मिलकुल भुर हमिक्टी है इसमें संडवागरे सामिक्स है तो से बार-बार पानी देने की जरुरवत नहीं पड़ती है और इदम से देखे मिठी अर जाड़ा कहाद दोस्तों नहीं दी वर्नी कमपोस्ट के लिए बहुत जाड़ा अच्छ खाद है और बनी कमपोस्ट ही जाड़ा इसमें और कोई खाद के इतनी खाद जरूरत नहीं होती है पाकी जो अभी तो पुरा घर्मी का टाइम पड़ाई है तो हम इसे टाइम टाइम पर लिक्वीड फटिलाइजर हो गए तो देते ही रहेंगे तो देखे इस तरह से मैंने इसमें रख दिया है और अब मैं इसमें कवर कर देती मिट्टी से पूरी मिट्टी से यह देखे यह जड़ना बाहरी निकला हुआ होता है इसकी जो कटिंग मैंने लगाई थी यह बहुत अच्छे से ग्रोथ हो गई है अभी देखती हूँ थोड़े टाइम बात जब यह थोड़ा सा और लंबा हो जाएगा तो मैं इसे यहां से कट कर दूए गणी पत्तिया निकल के आई इस तरह से नहीं काफी दूर दूर आप देख सकते हैं और नीचे तरफ देखे आप पत्तिय नहीं है वह सकता है आप इसे रिपोर्टिंग मिली है अच्छी मिट्टी और खाद सब कुछ मिला है तो यह आगे चलके हो सकता है यहां से भी जो इ चाहें निकल के आए देती हूँ पानी और जैसी भी इसकी अपडेट होगी मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगी और इसे रिपोर्टिंग के बार में जब तक इसमें नई ग्रोथ दोस्तों नहीं आएगी तब तक मैं इसे बिल्कुल अच्छाया वाली जगाह पे रखोंगी बिल्कुल धूम में कहीं भी नहीं रखना है तो इसे में अपने बालकणी में ही रखते हूँ बालकणी में उठा ले जाओंगे वहां पर ऑदी विह वीडियो इति की की दिए दिखाऊंगे भी तो चलिए बस रिपोर्टिंग हो गई मार्च का महिना है और जल्दी की होती तो यह और जल्दी मितला इसकी ग्रोध पतिया सब अच्छे तरीके से निकल के आती तो बस दोस्तों यहीं तक था वीडियो कैसा लगा आपको बताना जब अच्छा देना चलिए मिलते फिर अगली वीडियो में सब तक के लिए बाई बाई